Chanakya IAS academy current affairs में आप सभी का स्वागत है। आज हम बात करेंगे मुस्लिम मैरिज एंड डिवोर्स एक्ट 1935 के बारे में। असम सरकार ने राज्य में मुस्लिम मैरिज एंड डिवोर्स एक्ट 1935 को खत्म कर दिया है। ये निर्णय मुख्यमंत्री हिमंत बिस्वा सरमा की अध्यक्षता में राज्य कैबिनेट की बैठक में लिया गया है। अब राज्य में सभी शादियां स्पेशल मैरिज एक्ट के तहत की जाएंगी। राज्य के मंत्री जयंत मल्लबारुआ ने इसे यूनिफॉर्म सिविल कोड की दिशा में एक बड़ा स्टेप बताया है। उन्होंने कहा है कि इससे राज्य में हो रहे बाल विवाह भी रुकेंगे। इस कानून में ऐसे प्रावधान थे कि अगर दुल्हा और दुल्हन शादी की कानूनी उम्र यानी कि लड़कियों के लिए 18 साल और लड़कों के लिए 21 साल के नहीं हुए हैं तो भी शादी को पंजीकृत कर दिया जाता था। यह असम में बाल विवाह रोकने की दिशा में अहम कदम है। अब हम बात करेंगे कि सरकार का इस पर क्या कहना है। राज्य मंत्री मल्ला बरुआ ने कहा है कि हम समान नागरिक संहिता की ओर बढ़ रहे हैं। इसी को लेकर एक महत्वपूर्ण फैसला लिया गया है। अब असम में कोई भी मुस्लिम विवाह या तलाक रजिस्टर नहीं किया जाएगा। उन्होंने आगे कहा कि हमारे पास एक स्पेशल मैरिज एक्ट है, इसलिए हम चाहते हैं कि सभी मामले उस एक्ट के माध्यम से सुलझाए जाएं। अब मुस्लिम विवाह और तलाक का रजिस्ट्रेशन डिस्ट्रिक्ट कमिश्नर और डिस्ट्रिक्ट रजिस्ट्रार द्वारा किया जाएगा। जो इस डिवोर्स रजिस्ट्रेशन एक्ट के तहत काम कर रहे थे उन्हें हटा दिया जाएगा और इसके बदले उन सभी को एक मुश्त दो दो लाख रुपए का मुआवजा दिया जाएगा। असम सरकार ने यह भी बताया है कि मुस्लिम विवाह एवं तलाक पंजीकरण कानून खत्म होने के बाद मुस्लिमों की शादी का पंजीकरण भी स्पेशल मैरिज एक्ट के तहत जिला आयुक्त और जिला रजिस्ट्रार कर सकेंगे, जो कि पहले चौरानवे मुस्लिम विवाह रजिस्ट्रार करते थे। सरकार ने ऐलान किया है कि मुस्लिम विवाह का पंजीकरण करने वाले रजिस्ट्रार को हटाया जाएगा और उन्हें एक मुश्त दो दो लाख रुपए का मुआवजा दिया जाएगा। असम सरकार ने कानून हटाने के पीछे तर्क दिया है कि कानून अंग्रेजी शासनकाल के दौर का है। अब हम बात करेंगे कि कानून रद्द होने के बाद असम में क्या बदलाव होंगे। सरकार का कहना है कि मुस्लिम विवाह एवं तलाक पंजीकरण कानून के तहत शादी और तलाक का पंजीकरण अनिवार्य नहीं था। साथ ही शादी का पंजीकरण करने की व्यवस्था पूरी तरह से अनौपचारिक थी, जिससे नियमों की अनदेखी हो रही थी और बाल विवाह की भी मॉनिटरिंग नहीं हो पा रही थी। कानून के तहत राज्य सरकार मुसलमानों को शादी और तलाक का पंजीकरण करने का लाइसेंस देती थी, लेकिन अब कानून हटने के बाद कोई भी व्यक्ति शादी और तलाक का पंजीकरण नहीं कर सकेगा और यह औपचारिक रूप से हो सकेगा। राज्य सरकार के मंत्री जयंत मल्लबारुआ ने ये बात भी कही है कि इस कानून को खत्म होना राज्य में समान नागरिक संहिता लागू होने की दिशा में महत्वपूर्ण कदम है। इसके अतिरिक्त बाल विवाह के खिलाफ भी असम सरकार कानून लाएगी। असम सरकार बाल विवाह के खिलाफ कानून बनाने पर भी विचार कर रही है। सीएम हिमंता बिस्वा सरमा ने बीते दिनों ही इस पर अपना रुख स्पष्ट कर दिया था। कहा था कि साल 2026 तक वे असम में बाल विवाह के खिलाफ कानून लाने पर विचार कर रहे हैं। नए कानून में बाल विवाह करने की सजा दो साल से बढ़ाकर दस साल करने का प्रावधान किया जाएगा। फरवरी 2023 में मुख्यमंत्री सरमा ने कहा था कि हमारा रुख स्पष्ट है, असम में बाल विवाह रुकने चाहिए। बाल विवाह के खिलाफ हम नया कानून लाने के बारे में चर्चा कर रहे हैं। 2026 तक हम बाल विवाह के खिलाफ नए कानून लाने पर विचार कर रहे हैं, जहां जेल की सजा दो साल से बढ़ाकर दस साल की जाएगी। इसके साथ ही आज का हमारा ये विषय यहीं पर समाप्त होता है। हम फिर मिलेंगे एक नए विषय के साथ। आप हमारे यूट्यूब चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद।
Don't forget to like, share and subscribe to our channel and press the bell icon to never miss an update.